नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो जैसा कि आप लोग का UPPCL ASSISTANT ACCOUNTANT का एग्जाम संपन्न हो चुका है, I hope आप लोगों ने एग्जाम को अच्छे से अटेंड किया होगा। काफ़ी सारे बच्चे हमारे साथ लगातार जुड़े रहे और हमें बताते रहे कि एग्जाम किस लेवल का आया था, एग्जाम में क्या-क्या पूछा गया था। अगर सबका नाम लेंगे स्टूडेंट का तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए उन सभी बच्चों का दिल से शुक्रिया जो लगातार बताते रहे, हमारे साथ जुड़े रहे। हालांकि एग्ज़ाम हमारा भी था, सेंटर गया था नोएडा। एग्ज़ाम आप लोग की दुआ से काफ़ी अच्छा हुआ है। अब आगे देखते हैं क्या होता है। इस वीडियो के माध्यम से आपको हम बताना चाहते हैं, उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड की तरफ से वैकेंसी आउट हुई है। हालांकि इसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है 21 फरवरी से और इसकी जो लास्ट डेट है वो है 21 मार्च, यानी 21 फरवरी से 21 मार्च तक आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहां हम बात करने वाले हैं सहायक लेखाकार ASSISTANT ACCOUNTANT की भर्ती आई हुई है। ठीक है, अगर आपकी उम्र एज 21 साल से 40 साल है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अगर आप कॉमर्स साइड से पढ़े हैं, आपने बीकॉम एमकॉम किया है तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। जनरल की फीस है ग्यारह सौ अस्सी रुपये, एस सी एस टी की फीस है आठ सौ छब्बीस रुपये, पीएच कैंडिडेट की फीस है बारह रुपये। ठीक है, उम्मीद करते इतना आपको समझ में आ गया होगा कि कौन लोग इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं सहायक लेखाकार के लिए। बीकॉम पढ़े होने चाहिए या एमकॉम पढ़े होने चाहिए, ग्रेजुएशन होने चाहिए आप। ठीक है, तो यहां देखिए लिखा हुआ है सहायक लेखाकार, टोटल पोस्ट है 21। कितनी पोस्ट है फ्रेंड्स? 21 पोस्ट है टोटल। जनरल की है 5, ओबीसी की है 7, एससी की है 6, एसटी की है 1 और आर्थिक रूप से कमजोर के लिए है 2। ठीक है, और यहां पर देखिए ईएसएम यानी भूतपूर्व सैनिक के लिए है 1 सीट। ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया यहां पर सीट के बारे में। टोटल है 21 और किस किस में बटी हुई है ये देखिए। तो अब इसके बाद आपको बताने वाले हैं इस एग्जाम का भी प्रोसेस, सेम प्रोसेस आपका UPPCL के तरह ही है। जैसे आप वहां एग्जाम देते थे उसी तरह यहां भी आप एग्जाम देंगे। कोर्स वही है, यानी कि आपका जो सिलेबस है बिल्कुल सेम है UPPCL ASSISTANT ACCOUNTANT की तरह। आपका जो एग्जाम प्रोसेस है ये भी एग्जाम दो पार्ट में होगा। पहला होगा कंप्यूटर ओ लेवल जैसा और दूसरा होगा auditing, income tax, accountancy, Hindi, English और मैथ। ठीक है, बिल्कुल सेम प्रोसेस है, उसी तरह ही है। आपको पहले पार्ट में पास होना जरूरी है। कंप्यूटर में 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिसमें आपको 25 क्वेश्चन बिल्कुल सही करके आना होगा, तभी आप पार्ट 2 के लिए क्वालिफाई कर पाएंगे। ठीक है, प्रोसेस बिल्कुल सेम है, ये आपको बताना चाहते थे।
और यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है सहायक लेखाकार के लिए, इसकी सैलरी देखिए, ठीक है, लेवल कौन सा है देखिए, लेवल फाइव, और प्रारंभिक वेतन कितना है उनतीस हजार आठ सौ रुपए, ठीक है, उनतीस हजार आठ सौ रुपए ये है प्रारंभिक वेतन। और इसके बाद भत्ते अलाउंसेस देखिए, उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड में लागू नियमानुसार होंगे। इसमें जो भी भत्ते लागू होते हैं वो भी इसमें ऐड होकर के आपको मिलेंगे। अब देखिए यहां पर लिखा हुआ है अनिवार्य शैक्षिक अर्हताएं, जो कि मैंने आपको बता दिया है कि आप बीकॉम से ग्रेजुएट होने चाहिए, या तो फिर अगर आपने एमकॉम भी किया है तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहां पर देखिए लिखा हुआ है bachelor degree in commerce from a university deemed university established by an act by central government और एनी स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। अब इसके बाद देखते हैं क्या लिखा हुआ है। सहायक लेखाकार के लिए एज लिखी हुई है कम से कम 21 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष अगर आपकी है तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। नोटिफिकेशन आप इसके पढ़ सकते हैं, आप इसके ऑफिशियल साइट पे जा करके देखिए। फीस के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया था किसकी कितनी फीस है। चलिए आगे देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर देखिए पार्ट इसके बारे में बताया गया है, ये देखिए ASSISTANT ACCOUNTANT के बारे में पहला पार्ट और ये है दूसरा पार्ट, सेम बिल्कुल आपकी यूपीपीसीएल की तरह ही है। पहला पार्ट होगा 50 क्वेश्चन होंगे कंप्यूटर के ओ लेवल बेस्ड, ठीक है, ओ लेवल बेस्ड 50 क्वेश्चन होंगे, जिसमें आपको 50% नंबर लाना जरूरी है, यानी 50 में से आपको 25 क्वेश्चन बिल्कुल सही करना होगा, तभी आप पार्ट टू के लिए क्वालिफाई कर सकते हैं। यानी अगर आप पार्ट वन में 25 क्वेश्चन से ज्यादा करेंगे तभी आपकी कॉपी चेक होगी पार्ट टू की। पार्ट टू में क्या क्या पूछा जाएगा ये देखिए, डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, डेढ़ सौ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कितने नंबर के होंगे, डेढ़ सौ नंबर के होंगे, और इसमें माइनस मार्किंग भी शामिल है, ठीक है, माइनस मार्किंग भी शामिल है वन बाई फोर यानी जीरो पॉइंट टू फाइव की माइनस मार्किंग भी है। यहां पर देखिए सिलेबस दिया हुआ है, बिल्कुल सेम सिलेबस है आपका यूपीपीसीएल की तरह। हिंदी एंड इंग्लिश, ठीक है, टेंथ लेवल की आएगी। अर्थमेटिक ये भी आएगी आपकी टेंथ लेवल की। Accountancy, auditing and income tax ये आएगी आपकी ग्रेजुएशन स्टैंडर्ड की। और यहाँ पर सिलेबस दिखा हुआ है क्या क्या आएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको इतना समझ में आ गया होगा। तो अच्छी तैयारी करने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी वीडियोस आपको प्रोवाइड कर दी गई हैं यूपीपीसीएल में, वैसे ही क्वेश्चन यहाँ भी पुटअप होंगे। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो के माध्यम से आपको इतना ही बताना था कि इस फॉर्म को जल्द से जल्द आप लोग फिल कर दीजिए, जो कि आपके पास 21 मार्च तक टाइम है इस फॉर्म को भरने के लिए, ठीक है। रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है।
तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा और टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए। इसकी तैयारी हम लोग अच्छे से करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा आपको पीडीएफ प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे जो भी वीडियोस की होंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर, बाय बाय।